अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम नबी बख्श है और आप देख रहे हैं NB Learning। आज का हमारा टॉपिक है ESM knock control system। तो इसमें हम थोड़ा सा एक ओवरव्यू लेंगे हमारे NOC CONTROL SYSTEM का और मज़ीद डिटेल के लिए फिर मैं इसके बाद एक और वीडियो अपलोड करूँगा। चलें स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो। दोस्तों, नॉकिंग एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है हमारे इंजन के लिए, जो कि हमारे पूरे इंजन को डैमेज कर सकती है। तो नॉकिंग से प्रिवेंट करने के लिए इंजन को हमारे ईएसएम ने, WAUKESHA के जो ईएसएम है उसमें एक प्रोग्राम है, एक उसमें पूरा एक कंट्रोल सिस्टम है जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, नॉकिंग जो है बेसिकली नॉकिंग तब होती है जब हमारी अबनॉर्मल कंबशन होती है। यानी कि नॉर्मल कंबशन क्या होती है कि जब हमारा पावर स्ट्रोक जब भी आता है, कंप्रेशन स्ट्रोक जैसे कंप्लीट होता है तो पावर स्ट्रोक स्टार्ट होता है, तो उसमें जो कंबशन होती है उसमें जो हमारा स्पार्क प्लग फायर करता है, अगर तो हमारी जो स्पार्क है वो एक सही टाइम पे होता है और लीनियरली हमारी जो कंबशन है ऊपर से लेकर नीचे तक जो है वो बिल्कुल होमोजीनियस हमारी कंबशन होती है, तो उसको हम कहते हैं कि ये नॉर्मल कंबशन है। अगर स्पार्क प्लग के फायर करने से पहले या स्पार्क प्लग के फायर करने के बाद कोई और इग्निशन कहीं और से जनरेट हो जाए, जैसा कि हमारे पिस्टन के ऊपर कार्बन डिपॉजिट होते हैं, कोई रेड हॉट पार्टिकल आ गया या टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया एयर फ्यूल मिक्सचर का, तो उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि एक स्पार्क तो ऊपर से हमारा स्पार्क प्लग ने जो है फायर करना होता है, एक जो स्पार्क है ऊपर से जनरेट होगा, और अगर नीचे से पिस्टन के क्राउन पे कहीं पे कार्बन के डिपॉजिट हैं तो नीचे से अगर कोई स्पार्क जनरेट होता है तो वो दोनों स्पार्क जो है उनकी जो वेव्स हैं वो आपस में टकराएंगी। उससे क्या होगा, वाइब्रेशन जनरेट होंगी और हमारी जो इंजन की एफिशिएंसी है वो बिल्कुल डाउन चली जाएगी और हमें पावर आउटपुट उतनी नहीं मिलेगी जितनी मिलनी होगी। तो इग्निशन नॉकिंग को बेसिकली हम डिफ़ाइन करते हैं, प्री इग्निशन नॉकिंग एक ही चीज़ होती है, यानी कि स्पार्क प्लग के फायर होने से पहले अगर फायर हो जाए तो एक अब नॉर्मल सी जो है वो कंबशन होती है जिसको हम कहते हैं नॉकिंग है। दोस्तों, हमारा ESM system, ESM system को कैसे पता लगता है कि नॉकिंग हो रही है? बेसिकली नॉकिंग को जो हमारा ESM system है वो मॉनिटर करता है वाइब्रेशन के थ्रू। हमारे इंजन सिलेंडर के ऊपर नॉक सेंसर लगे होते हैं, वो बेसिकली वाइब्रेशन को मॉनिटर कर रहे होते हैं। तो जैसे ही वो वाइब्रेशन की सूरत में ईएसएम को सिग्नल जाता है तो ज़ाहिर बात है अगर किसी सिलेंडर में नॉकिंग हो रही है तो उसमें वाइब्रेशन डेफिनेटली बढ़ेगी। तो उसी वाइब्रेशन को देखते हुए हमारा ईएसएम सिस्टम जो है उन्हीं वाइब्रेशन की फ्रिक्वेंसी में से फ़िल्टर करता है कि हमारी नॉक की फ्रिक्वेंसी कौन सी है। अगर तो वो वाइब्रेशन की फ्रिक्वेंसी बढ़ती है तो हमारा ईएसएम सिस्टम उसको कम करने के लिए क्या करेगा, इग्निशन टाइमिंग को रिटायर कर देगा। इग्निशन टाइमिंग रिटायर होने से क्या होगा, यानी कि अगर 14 पे है तो 12 पे कर देगा। उससे ये है कि हमारा जो मिक्सचर है उसको जलने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, वो फ़ौरन जल जाएगा, जिससे जो है हमारी नॉकिंग जो है वो कंट्रोल हो जाएगी किसी हद तक।
दोस्तों, ये ESM जो है कितनी जो है टाइमिंग को रिटायर करता है वो डिपेंड करता है कि हमारे नॉक की वैल्यू क्या है। वाइब्रेशन अगर बहुत ज़्यादा है तो वो बहुत ज़्यादा कम करेगा और अगर कम है तो वो कम कम करेगा। अगर बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाए तो वो इंजन को शट डाउन भी कर देगा। दोस्तों, ESM जो है वो नॉक को मेजर करता है सिर्फ कंबशन इवेंट के दौरान, यानी कि जब कंबशन होती है तो उस वक्त ये जो है इसकी विंडो जो है वो ओपन होती है और ये मॉनिटर करता है उस वक्त जो भी वाइब्रेशन या फ्रिक्वेंसी होती है उस उसको वो डिटेक्ट करता है अपने नॉक सेंसर के थ्रू। क्योंकि NOCKING आपको मैंने आपको जैसे बताया तो ये टोटली डिपेंड कर रही होती है, टोटली रिलेट करती है हमारी कंबशन के साथ कि हमारी कंबशन कैसे हो रही है। तो ESM भी हमारे कंबशन इवेंट के दौरान मॉनिटर करता है कि आया कंबशन नॉर्मल हो रही है या अब नॉर्मल हो रही है। अगर अब नॉर्मल हो रही है तो उस इंडिविजुअल सिलेंडर में वाइब्रेशन ज़्यादा होंगी, जिसको देखते हुए हम हमारे ESM को पता लगेगा कि इस सिलेंडर में कंबशन में कोई मसला है जिसकी वजह से वाइब्रेशन बढ़ी हुई है और NOCKING हो रही है। दोस्तों, NOCKING को मैं बताता चलूँ कि NOCKING को बिल्कुल भी ख़त्म नहीं किया जा सकता, मिनिमम कर सकते हैं हम उसको। तो इसीलिए जो हमारा ESM system है उसमें एक NOCKING की मिनिमम वैल्यू पुट होती है जिसको हम कहते हैं थ्रेशोल्ड वैल्यू। अगर उससे ज़्यादा NOCKING होती है या उससे ज़्यादा वाइब्रेशन होती है तो फिर ऐसा ESM हमारा एक्शन लेता है, ठीक है। तो मतलब ए, एक माइनर वैल्यू पे वो एक्शन नहीं लेता, यानी कि ESM का एक सेट पॉइंट है कि इतनी वाइब्रेशन या इतनी NOCKING बढ़ती है तो फिर इसने इग्निशन टाइमिंग को रिटायर करना है। अगर इतनी NOCKING मामूली सी हो रही है तो उसका कोई इशू नहीं है, इंजन में कोई एक्शन नहीं होगा। उसके अलावा हमारा ESM का जो NOCK CONTROL KNOCKING SYSTEM है वो सेल्फ कैलिब्रेटेड है, इसको कैलिब्रेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि जो हमारे ESM system का एक्शन होता है यानी कि टाइमिंग को रिटायर करना होता है वो डिपेंड करता है हमारे NOCKING की इंटेंसिटी पे। अगर NOCKING बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, सीवियर हो जाए, तो क्या होता है कि इंजन शट डाउन हो जाएगा। जैसे इंजन शट डाउन होगा तो हमें बताएगा कि इंजन जो है वो NOCKING पे शट डाउन हुआ है, लेकिन उसमें जो है हमें एक्चुअल किस सिलेंडर में NOCKING हुई है उसका हमें पता नहीं लगा लगेगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ESM के साथ पीसी को लगाना पड़ेगा, जो कि ESP जो कि हमारा सॉफ्टवेयर है उसके थ्रू हम उसके ESM के अंदर जो है वो लॉगिन करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि काज क्या थी, एक तो काज क्या थी और दूसरा कौन से सिलेंडर में जो है NOCKING हुई है जिसकी वजह से ये मसला क्रिएट हुआ है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा ESM KNOCK CONTROL SYSTEM। इस पे मज़ीद एक डिटेल वीडियो आगे मैं बनाऊंगा जिसमें NOCKING की डिटेल होगी और मज़ीद इस सिस्टम की डिटेल होगी। तो इस मैंने इसको मज़ीद कंटिन्यू इसलिए नहीं किया क्योंकि ये वीडियो लेंथी हो जाती। तो नेक्स्ट में इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं इसकी मज़ीद डिटेल के साथ। I hope कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।